Hello and welcome to CMC Indore. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी हाल ही में राज्यपाल की नियुक्ति हुई है कई सारे राज्यों में, बहुत बड़े लेवल पर शफलिंग देखने को मिली है। मतलब कि इस राज्य के राज्यपाल राज्यपाल को दूसरे राज्य में नियुक्त कर दिया गया। इस तरह से काफी सारे राज्यों में नए नए राज्यपाल नियुक्त हुए हैं। साथ ही चीफ मिनिस्टर्स के बारे में भी हम देखेंगे। ये पूरा वीडियो जो है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी एग्जाम से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जा रहे हैं कि इस राज्य के राज्यपाल कौन है, इस राज्य के चीफ मिनिस्टर कौन है। तो 2023 की जो पूरी लिस्ट है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे हम मध्य प्रदेश से कि भैया मध्य प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है। राज्यपाल को इंग्लिश में गवर्नर कहते हैं। दो तीन चीजें मैं आपको बता देती हूँ। देखिए, गवर्नर जो होते हैं वो नॉमिनल हेड होते हैं, ठीक है। किसी भी राज्य के गवर्नर नॉमिनल हेड होते हैं, जैसे कि हमारे राष्ट्रपति होते हैं वो पूरे देश के नॉमिनल हेड होते हैं, लेकिन रियल हेड जो होते हैं, जो रियल पावर होती है वो चीफ मिनिस्टर के पास होती है। जिस तरह से पूरे देश की जो रियल पावर होती है, जो पूरे देश के रियल हेड होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। अगर किसी को चीफ मिनिस्टर बनना है तो उनकी उम्र कम से कम 25 साल पूरी होनी चाहिए, और अगर किसी को राज्यपाल बनना है तो उनकी उम्र कम से कम कितनी होनी चाहिए, 35 साल से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। ये दोनों जो डिफरेंस है ये आपको ध्यान रखना है। चीफ मिनिस्टर की बात करेंगे कि भैया चीफ मिनिस्टर जब अपॉइंट होते हैं किसी राज्य में तो उनको शपथ दिलाने का काम कौन करता है, तो उनको शपथ दिलाने का काम करते हैं राज्यपाल यानी गवर्नर। ये चीजें आपको बिल्कुल क्लियर रखनी है, डायरेक्ट क्वेश्चन इन चीजों से पूछा जाता है। तो चलिए अब लिस्ट देख लेते हैं। मध्य प्रदेश से शुरू करेंगे। मध्य प्रदेश के राज्यपाल का नाम है श्री मंगू भाई छगन भाई पटेल। ये उनकी फोटो है, बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे। ये 2023 की लिस्ट है अभी की। मुख्यमंत्री का नाम है श्री शिवराज सिंह चौहान जी, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है, अभी ही इनकी नियुक्ति हुई है। इनका नाम है श्री न्यायमूर्ति एस अब्दुल नजीर, ठीक है। इनका नाम क्या है, एस अब्दुल नजीर। और आंध्र प्रदेश के अगर मुख्यमंत्री की मैं बात करूं तो वहां के मुख्यमंत्री का नाम है श्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी। ये दोनों की इमेजेस हैं। आप इमेजेस को ध्यान से देखेंगे तो आपको जो है नाम याद रहेगा, बार बार रटने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल, ठीक है, ये भी अभी नियुक्त हुए हैं। अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल का नाम है लेफ्टिनेंट जनरल कैवल्य त्रिविक्रम परनायक, ठीक है। इनको शॉर्ट फॉर्म में इनका जब नाम लेते हैं तो के टी परनायक बोलते हैं। अब अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री की अगर मैं बात करूं तो उनका नाम है पेमा खांडू। दोनों की इमेज बहुत अच्छे से आप लोग ध्यान से देख लीजिए। अब नेक्स्ट मैं बात करूंगी असम के राज्यपाल की। देखिए असम से मध्य प्रदेश पटवारी का भी जो पेपर हुआ है, यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन बना है, ठीक है। मुख्यमंत्री के बारे में पूछा गया था कि असम के मुख्यमंत्री कौन है, राज्यपाल नहीं पूछा गया है, पर राज्यपाल दूसरे स्टेट्स के जो बने हैं अभी नए नए, उनके बारे में क्वेश्चन आए हुए हैं। तो यहाँ पर असम के राज्यपाल जो है, जो अभी नियुक्त हुए, उनका नाम है गुलाब चंद कटारिया, ये उनकी फोटो है। मुख्यमंत्री का नाम है श्री हेमंत बिश्व शर्मा।
ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है बिहार के राज्यपाल कौन है। बिहार के राज्यपाल का नाम है श्री राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। ठीक है, श्री राजेंद्र विश्वनाथ, ये आपको नाम याद रखना है। बिहार के मुख्यमंत्री का नाम तो सभी को याद होगा, नीतीश कुमार है। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि भाई छत्तीसगढ़ के राज्यपाल कौन है। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का नाम है श्री विश्वभूषण हरिचंदन। ठीक है, मुख्यमंत्री का नाम है भूपेश बघेल। ये दोनों की फोटो है, दोनों की फोटो आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे गोवा के राज्यपाल की। गोवा भारत का बहुत ही छोटा सा एक राज्य है, ठीक है, तो गोवा के राज्यपाल का नाम है श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई, इनका नाम याद रखेंगे, पी एस श्रीधरन पिल्लई, ये इनकी फोटो है। मुख्यमंत्री का नाम है श्री प्रमोद सावंत, ये काफी ज्यादा चर्चा में रहते हैं, तो शायद आपको इनका नाम पहले से ही पता हो। दोनों की इमेज आप ध्यान से देख लीजिए। अब नेक्स्ट मैं बात करूंगी गुजरात के राज्यपाल की। गुजरात के राज्यपाल का नाम है श्री आचार्य देवव्रत। ठीक है, और अभी हाल ही में गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं वो काफी चर्चा में थे, तो इनका नाम आपको बिल्कुल नहीं भूलना है। गुजरात के मुख्यमंत्री का नाम है श्री भूपेंद्र पटेल। ठीक है, ये दोनों की इमेजेस है, दोनों की इमेज को ध्यान से देख लीजिएगा। नेक्स्ट मैं बात करूंगी हरियाणा के राज्यपाल की। हरियाणा के राज्यपाल की ये फोटो है, इनका नाम है श्री बंदारू दत्तात्रेय। ठीक है, श्री बंदारू दत्तात्रेय इनका नाम है। अब मुख्यमंत्री का नाम क्या है? श्री मनोहर लाल खट्टर। ये कहाँ के मुख्यमंत्री है? ये हरियाणा के मुख्यमंत्री है। हरियाणा वही जगह है जहां पर पानीपत की लड़ाइयां हुई थी, हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल के बारे में देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल है शिव प्रताप शुक्ल। ठीक है, अभी हाल ही में जो है चर्चा में रहे थे, शिव प्रताप शुक्ल इनका नाम है। मुख्यमंत्री का नाम है श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, इनका नाम तो आप लोगों को पता ही होगा। अभी ये भी बहुत ज्यादा चर्चा में थे, न्यूज में बने हुए थे, क्यों बने हुए थे ये भी आप लोगों को अच्छे से पता है, मैंने बहुत बार डिस्कस किया है। ठीक है, श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, इनके बारे में आप लोग को डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि ये कहाँ के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, तो ये हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट मैं बात करूंगी झारखंड की। झारखंड अभी कुछ समय से बहुत ज्यादा चर्चा में बना हुआ है। क्यों? क्योंकि वहां के पारसनाथ जो हिल है, पारसनाथ की पहाड़ी है, वहां सम्मेद शिखर जी वाला जो विवाद था, इस वजह से यहाँ पर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम छिड़ गई थी। ठीक है, तो झारखंड के राष्ट्र राज्यपाल की अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है। यहाँ के जो पहले राज्यपाल थे, इनसे पहले जो थे उनको कहीं और भेजा गया है, कहीं और अपॉइंट किया गया है, और नए नया अपॉइंटमेंट जो झारखंड में हुआ वो इनका हुआ। इनका नाम क्या है? श्री सीपी राधाकृष्णन। कई सारे बच्चे इनके नाम पर कंफ्यूज हो गए थे जब मैंने सवाल पूछा था। ठीक है, कई सारे बच्चों ने जो इनसे पहले राज्यपाल थे उनका नाम बता दिया था, तो बिल्कुल आपको ये गलती नहीं करनी। नई नियुक्ति हुई है, श्री सीपी राधाकृष्णन जो है झारखंड के राज्यपाल है अभी। मुख्यमंत्री की अगर मैं बात करूं तो मुख्यमंत्री चेंज नहीं हुए, वो हेमंत सोरेन ही है। ठीक है, अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो कर्नाटक के राज्यपाल का क्या नाम है? श्री थावर चंद गहलोत। ठीक है, कर्नाटक के राज्यपाल का क्या नाम है? श्री थावरचंद गहलोत। कर्नाटका की कैपिटल क्या है सभी को पता है, बेंगलुरु है। बहुत बार मैंने बताया कि बेंगलुरु में इसरो का मुख्यालय है, Indian Space and Research Organisation, जिसका एस्टैब्लिशमेंट 15 अगस्त 1969 को हुआ था। ठीक है, मुख्यमंत्री का नाम क्या है कर्नाटका के, तो ये बहुत ज्यादा चर्चा में रहते हैं, इनकी फोटो आप बहुत अच्छे से देख लीजिए, बसवराज बोम्मई इनका नाम है। ठीक है, राज्यपाल कौन है? थावरचंद गहलोत। और मुख्यमंत्री कौन है? बसवराज बोम्मई। कहाँ के हैं? तो कर्नाटक के हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं केरल की, तो केरल के राज्यपाल अभी बहुत ज्यादा चर्चा में थे, ठीक है ना, कुछ विवाद हो गया था यहाँ पर। देखना आप लोग एक चीज ध्यान रखना, कहीं पर भी राज्यपाल और अगर आप चीफ मिनिस्टर के बारे में पढ़ोगे तो विवाद बहुत ज्यादा रहता है, दोनों के बीच में कुछ ना कुछ लेकर, पावर को लेकर, है ना, बहुत ज्यादा विवाद रहता है। ऐसा ही विवाद हमको वेस्ट बंगाल में भी देखने को मिला था जब जगदीप धनखड़ वहां के राज्यपाल हुआ करते थे। तो यहाँ पर राज्यपाल का नाम है श्री आरिफ मोहम्मद खान और केरला के मुख्यमंत्री का नाम है श्री पिनरई विजयन। ठीक है, चलो तो केरला के बाद हम देख लेते हैं महाराष्ट्र के राज्यपाल के बारे में, इनकी फोटो देख लो, रमेश बैस, है ना, ये वही है जो झारखंड के राज्यपाल थे। मैंने अभी आपको बताया था झारखंड के राज्यपाल की नियुक्ति दूसरे स्टेट में करी गई है, तो महाराष्ट्र में उनको भेज गए। देखो कई बार ऐसा होता है कि एक राज्यपाल दो राज्यों को संभालते हैं, मतलब दो राज्यों के राज्यपाल होते हैं एक ही पर्सन, ठीक है, कई बार ऐसा होता है, ये हमारे संविधान के आर्टिकल में दिया हुआ है। कई बार ऐसा होता है कि समय समय पर एक राज्यपाल को दूसरे स्टेट में भेज दिया जाता है, शफलिंग होती है, वही शफलिंग अभी हुई है, इस वजह से नए नए राज्यपालों के नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। रमेश बैस जो है ये महाराष्ट्र के राज्यपाल बन गए हैं और मुख्यमंत्री कौन है वहां के? एकनाथ शिंदे है। जब ये अपॉइंट हुए थे तब हमने इनके बारे में बात भी करी थी। नेक्स्ट है मणिपुर के बारे में अगर मैं बताऊं तो मणिपुर के राज्यपाल का नाम है श्री अनुसुईया उके। ये एक समय पर छत्तीसगढ़ की राज्यपाल रह चुकी हैं, ठीक है, तो शफलिंग हुई है तो दूसरे राज्य में इनको भी भेजा गया है। ये इनकी तस्वीर है। और मुख्यमंत्री है श्री एन बीरेन सिंह। ये कहाँ के हैं अगर आपसे पूछा जाए बोलना मणिपुर के। दोनों की फोटो बहुत अच्छे से देख लीजिए, एग्जाम में बिल्कुल पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है मेघालय। मेघालय वही जगह है जहां पर पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होने वाली जगह है, चेरापूंजी और मौसिनराम। और तीन ऐसी पहाड़ियां हैं जो बहुत ज्यादा फेमस है जिनका नाम है गारो, खासी और जैंतिया की पहाड़ियां, ठीक है। तो यहाँ पर मेघालय के अगर राज्यपाल की मैं बात करूं तो उनका नाम है फागू चौहान, ये उनकी इमेज है। और मुख्यमंत्री की अगर मैं बात करूं तो मुख्यमंत्री का नाम है कोनराड संगमा, इनके नाम पर वहां पर एक स्टेडियम भी, भी हाल ही में बनाया गया है। नेक्स्ट है मिजोरम। मिजोरम के राज्यपाल की अगर आप फोटो देखोगे तो ये उनकी फोटो, उनका नाम है डॉक्टर कंभमपति हरि बाबू, ठीक है, डॉक्टर के हरि बाबू भी इनका नाम कई बार लिखा जाता है, तो कंफ्यूज मत होना, हरि बाबू आपको याद रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट है मुख्यमंत्री, ये इनकी फोटो है। मुख्यमंत्री का नाम क्या है? श्री पीयू जोरमथांगा, ठीक है, जोरमथांगा जहां पर आप देखोगे तो वो कहाँ के मुख्यमंत्री है? वो मिजोरम के मुख्यमंत्री है, जोरमथांगा, याद रखना इनका नाम और इनकी फोटो देख लो। नागालैंड की अगर मैं बात करूं, है ना, नागालैंड की अगर मैं बात करूं तो नागालैंड के राज्यपाल का नाम क्या है? श्री ला गणेशन, श्री ला गणेशन, ठीक है, गणेशन याद रखोगे तो आपका जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो जाएगा, है ना। और मुख्यमंत्री का नाम है श्री नेफ्यू रियो, ठीक है, यहाँ पर इन मुख्यमंत्री का नाम जब आप पढ़ोगे तो आपको ऐसा लगेगा किसी फॉरेन के मिनिस्टर है, है ना। नागालैंड का नाम भी जब आप पढ़ते हो राज्य का नाम, तभी भी कई लोगों को ये लगता है कि ये भारत का कोई राज्य नहीं है, ये बाहर का, क्योंकि नाम कुछ ऐसा है ना, फॉरेन टाइप से नाम है। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री का नाम है श्री नेफ्यू रियो। तो ये तो एक ट्रिक हो गया आसान सा कि भाई फॉरेन जैसा नाम है, है ना, फॉरेनर जैसा नाम है, तो बिल्कुल नेफ्यू रियो कहाँ के हैं? नागालैंड के मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट है ओडिशा। ओडिशा की अगर मैं बात करूं तो ओडिशा के राज्यपाल का नाम क्या है? Professor Ganeshi Lal. Professor professor Ganeshi Lal कहाँ के राज्यपाल है? ओडिशा के हैं। मुख्यमंत्री की अगर मैं बात करूं तो श्री नवीन पटनायक जो है वो वहां के मुख्यमंत्री है, चेंज नहीं हुआ है मुख्यमंत्री, ठीक है, अभी वही है। अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं पंजाब की, तो पंजाब के राज्यपाल का नाम है श्री बनवारी लाल पुरोहित, ये उनकी इमेज है श्री बनवारी लाल पुरोहित की। मुख्यमंत्री की अगर मैं बात करूं तो बहुत ज्यादा चर्चा में अभी थे ये, इनका नाम क्या है? श्री भगवंत भगवंत सिंह मान, ठीक है, भगवंत मान इनको बोला जाता है, श्री भगवंत सिंह मान कहाँ गए हैं? पंजाब के हैं। अब नेक्स्ट अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं राजस्थान की, तो राजस्थान के राज्यपाल का नाम क्या है? तो श्री कालराज मिश्र, ठीक है, ये इनकी फोटो है। श्री कालराज मिश्र जो है ये कहाँ के राज्यपाल है? तो राजस्थान के राज्यपाल है। राजस्थान में भारत का एकमात्र डेजर्ट है जिसका नाम है थार डेजर्ट। दुनिया भर में इसकी गिनती होती है, है ना। सहारा डेजर्ट जो है वो अफ्रीका में है सबसे बड़ा, उसके बाद थार डेजर्ट है। दुनिया में वर्ल्ड लेवल पर जब डेजर्ट्स की गिनती होती है तो Atacama, Thar desert, Sahara desert, इन सबका नाम आता है, ठीक है। मुख्यमंत्री का नाम क्या है? श्री अशोक गहलोत। कई सारे स्कीम्स ये लेकर आते हैं तो बहुत ज्यादा चर्चा में बने रहते हैं, ठीक है। ये दोनों ही कहाँ के हैं? राजस्थान के हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं सिक्किम की, सिक्किम वही जगह है जो भूटान और नेपाल और तिब्बत के बीच में एकदम छोटा सा राज्य है, ठीक है। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गैंगटॉक है। सिक्किम की बात करूं तो यहाँ के राज्यपाल का नाम है श्री लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, श्री लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। अगर मुख्यमंत्री की बात करूं तो श्री पी एस गोले मुख्यमंत्री का नाम है वहां के, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु की तो तमिलनाडु के राज्यपाल का नाम है श्री आर एन रवि, ये भी काफी ज्यादा चर्चा में रहते हैं। बात करूं तो श्री एम के स्टालिन, काफी सारे जो अभी हाल ही में कुछ ऐसे स्कीम्स आए हैं जिसकी वजह से एम के स्टालिन जो है ये काफी चर्चा में रहे। तो ये दोनों कहा गए, इनकी इमेजेस देख लेंगे, ये दोनों ही तमिलनाडु के हैं। अब नेक्स्ट है तेलंगाना। तेलंगाना बना कब? तो 2000 में आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना बना है। तेलंगाना की राज्यपाल का नाम है डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन, ठीक है, इनका नाम आप लोग याद रखेंगे, फीमेल है, है ना, बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, राज्यपाल है। कहाँ की राज्यपाल है? तो भैया यह है तेलंगाना की राज्यपाल डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन, इनका नाम याद रखेंगे। मुख्यमंत्री का नाम है श्री के चंद्रशेखर राव, ये बहुत ज्यादा चर्चा में रहते हैं, श्री के चंद्रशेखर राव, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा के राज्यपाल है श्री सत्यदेव नारायण आर्य, है ना। और अगर मैं मुख्यमंत्री की बात करूं तो डॉक्टर माणिक साहा, तो यह है मुख्यमंत्री और राज्यपाल कहाँ के? त्रिपुरा के। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल का नाम क्या है? श्रीमती आनंदीबेन पटेल। इससे पहले ये दूसरे स्टेट्स की भी राज्यपाल रह चुकी है, इनका नाम आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा। अगर मुख्यमंत्री की बात करूं तो इनका नाम आप सभी को पता होगा, श्री योगी आदित्यनाथ जी, ठीक है। ये कहाँ के मुख्यमंत्री हैं? तो ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड के राज्यपाल का क्या नाम है? उत्तराखंड के राज्यपाल का नाम है लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह, ठीक है, क्या नाम है? लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। अब नेक्स्ट अगर हम मुख्यमंत्री देखें तो पुष्कर सिंह धामी, श्री पुष्कर सिंह धामी जो है ये उत्तराखंड के आ, क्या है, मुख्यमंत्री है। उत्तराखंड वही जगह है जहां पर पूरे भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जो है डिक्लेयर किया गया था, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को, ठीक है, जिसका नाम पहले हेली नेशनल पार्क हुआ करता था, 1936 में इसको डिक्लेयर किया गया था। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल हैं, यही पश्चिम बंगाल के ही राज्यपाल हुआ करते थे जो अभी हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट कह लो या राज्यसभा के चेयरमैन कह लो, जिनका नाम है जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ और ममता बनर्जी, मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ही है अभी तक, और तभी भी ममता बनर्जी ही थी। दोनों के बीच में काफी ज्यादा टकराव हुआ करता था, ट्विटर में बहुत ज्यादा ट्वीट्स आते थे, तो हम सब ये बहुत अच्छे से जानते हैं, है ना। तो जगदीप धनखड़ पहले थे, लेकिन अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि हमारे भारत के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़, वो कहाँ के राज्यपाल हुआ करते थे? तो सीधे आप लोग बोलोगे वेस्ट बंगाल के राज्यपाल हुआ करते थे। अभी कौन है? अभी डॉक्टर सी वी आनंद बोस हैं, और वहां की मुख्यमंत्री का नाम है सुश्री ममता बनर्जी। तो ये था पूरा लिस्ट, ठीक है, ये पूरे लिस्ट को हमने डिटेल में डिस्कस किया है। किसी भी तरह का डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.